ये धुआंधार प्लेयर आईपीएल का पहला मैच खेलेगा, वो भी इस सीजन का। तो वो कौन सा धुआंधार प्लेयर है वो भी बताऊंगा। तो welcome to my channel, आज के dream eleven and rario prediction में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको dream eleven prediction and rario prediction, rario kya hai, rario D3 club एक नया फैंटेसी ऐप है जिसको ड्रीम इलेवन के द्वारा फंडिंग की गई है और यह एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसमें player cards के द्वारा आप तीन लोगों की टीम बना सकते हैं और बिल्कुल फ्री एंट्री है, आप बिल्कुल फ्री में कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकेंगे और विन कर सकेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जो मैच खेला जाने वाला है DC vs MI, तो मैं dc vs MI की dream eleven prediction and DC vs MI rario prediction भी आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और ड्रीम इलेवन का एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूं। तो ड्रीम इलेवन का एप्लीकेशन ओपन करते ही आपको दिखाई दे रहा होगा dc vs MI, मतलब दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस मुंबई इंडियंस का मैच जो कि खेला जाएगा कहां पर, दिल्ली में खेला जाएगा। तो दिल्ली के पिच रिपोर्ट के बारे में भी एनालिसिस करेंगे और प्लेयर के स्टेट्स एंड बहुत सारी जानकारियां आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए डायरेक्ट चलते हैं क्रिएट टीम की तरफ और टीम क्रिएट करते हैं और साथ में ही आपको प्रोबेबल एंड प्लेइंग इलेवन भी पता चल जाएगी। तो विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास ऑप्शन तो बहुत सारे हैं, जैसे ईशान किशन हो गए, सरफराज खान हो गए, ट्रिस्टन स्टब्स हो गए, Philip Salt, Vishnu Vinod and A Porel. लेकिन इनमें से अगर बात की जाए तो बेस्ट प्लेयर कौन से हैं और कल जो धुआंधार प्लेयर है वो कौन सा है और कल का मैच कौन खेलने वाले हैं और बेस्ट परफॉर्मेंस कौन से करने वाले हैं। तो अगर ईशान किशन की बात की जाए तो बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, सरफराज खान की तो बात ही छोड़ दो, ट्रिस्टन स्टब्स एक ज़बरदस्त प्लेयर हैं और इन्हें आपको अपनी टीम में ज़रूर ज़रूर रखना है क्योंकि यह एक ऑलराउंडर है। अंडर 16 में इन्होंने विकेट कीपिंग की थी, उसके बाद इन्होंने विकेट कीपिंग एक दो मैचों में की है, लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन में इन्हें रखा गया है। फिलिप सॉल्ट कल का मैच खेलते हुए नजर आ जाएंगे और ये वही धुआंधार प्लेयर है जो कल का पहला मैच खेलेगा, मतलब इस सीजन का पहला मैच खेलने वाला है। वैसे तो आईपीएल इसने बहुत खेले हैं। विष्णु विनोद एंड ए पोरेल कल का मैच नहीं खेलने वाले हैं मेरे हिसाब से, क्योंकि ए पोरेल के पास कोई जान नहीं है। तो मैंने विकेट कीपर सेक्शन से ले लिया कौन सा, ट्रिस्टन स्टब्स को। अब बैटिंग सेक्शन में डेविड वार्नर को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। रोहित शर्मा बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। लास्ट ईयर भी इनका आईपीएल ऐसे ही गया था, 41 रन या 42 रन ऐसा इनका बेस्ट था लास्ट आईपीएल में, मतलब पिछले साल वाले आईपीएल में, और इस आईपीएल में भी यही चल रहा है। तो इनके साथ मैं बिल्कुल भी नहीं जाने वाला हूँ।
अब अगर बात की जाए नीचे सूर्य कुमार यादव, तो इनके साथ भी नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं फिलहाल और वो रिदम नहीं दिख रहा है इनके पास इस आईपीएल में। पृथ्वी शाह को बिल्कुल भी नहीं लेना है, ये हज़ार मैच में एक बार चलते हैं। अब अगला प्लेयर जो आपके सामने दिख रहा है वो है रोवमैन पॉवेल, इसको हंड्रेड परसेंट लेना है। दुनिया भर की लीग खेलता है और बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस है, जब भी मौका मिलता है आपको ये हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग में मिलेगा। लेकिन कल का मैच मेरे हिसाब से ये मिस करने वाले हैं। मिस क्यों करने वाले हैं वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो टिम डेविड यहाँ पे अवेलेबल है और ज़बरदस्त प्लेयर है, आपको इनको हंड्रेड परसेंट लेना है। तिलक वर्मा को यहाँ पे स्किप करना चाहूँगा मैं, खेलेंगे कल का मैच ऐसा नहीं है, बट स्किप कर रहा हूँ, उसके पीछे भी क्या रीजन है वो बताऊंगा मैं आपको आगे चल के। अगला प्लेयर है जो आपकी स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहा होगा वो है मनीष पांडे, आपको दिखाई दे रहा है। ये एक ज़बरदस्त प्लेयर है, पहले मैच में जल्दी आउट हो गया, लेकिन ऐसा मत सोचना, इसके अंदर बहुत जान है, अभी डोमेस्टिक मैच में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करके आया है, तो इसको आपको अपनी टीम में हंड्रेड टेन परसेंट रखना है, तो मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। रिली रोसो के साथ मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि ये भी एक ऐसा प्लेयर है जो हज़ार मैच में चलेगा और आईपीएल में इसका परफॉर्मेंस बिल्कुल ही बैड है, तो मैं इसके साथ नहीं जाने वाला हूं। अब अगला प्लेयर आपके सामने स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा डेवाल्ड ब्रेविस, कल का मैच खेलते हुए नजर आ सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त प्लेयर है। क्यों खेलते हुए नजर आएंगे मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूं, क्यों यहीं पर बता देता हूं वो भी कि क्यों खेलने वाले हैं, क्योंकि जो कैमरन ग्रीन है वो परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से टीम में अवेलेबल है और ज़बरदस्त प्लेयर है, इसलिए कैमरन ग्रीन को बैठाया जा सकता है। ये रिपल पटेल, यश धूल एंड एन बधेरा के साथ बिल्कुल ही खेलने की संभावना नहीं है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में कैमरन ग्रीन नहीं खेल सकते कल का मैच मेरे हिसाब से, मिशेल मार्शन अवेलेबल है। अक्षर पटेल को जरूर चूज करना है क्योंकि यह एक ऐसा ऑलराउंडर है, हर मैच में पॉइंट देने वाला है। आपके पास एल यादव भी हैं, लेकिन इतने अच्छे प्लेयर नहीं है कि आपके ग्रैंड लीग में हो जाएं, ग्रैंड लीग में सेलेक्ट हो जाएं, इसलिए मैं इनको स्किप करने वाला हूं। ये आर सिंह, उसके बाद एच शोकिन, उसके बाद आर गोयल, ये प्लेयर को मौका मिलने की संभावना कल के मैच में बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए इनको छोड़ देते हैं। तो चलिए चलते हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट की तरफ, और बॉलिंग डिपार्टमेंट कौन कौन से बेस्ट ऑप्शन है वो भी बता देता हूं। लेकिन उसके पहले ऑलराउंडर में जैसा कि मैंने बता दिया, कैमरन ग्रीन कल का मैच नहीं खेलेगा, उसके स्थान पर कौन खेलेगा, डेवाल्ड ब्रेविस को खेलने की संभावना बढ़ रही है क्योंकि ये परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं और इनके पास एक बेटर ऑप्शन है जो कि डेवाल्ड ब्रेविस, तो कल खिलाया जा सकता है, इसलिए मैं डेवाल्ड ब्रेविस को बैटिंग सेक्शन से सेलेक्ट कर लिया। अब आ जाते हैं बॉलिंग सेक्शन में। चलिए अब बॉलिंग सेक्शन में आ जाते हैं। बॉलिंग सेक्शन में आ गया हूं। अब यहां पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। जोफ्रा आर्चर कल नहीं खेलेंगे क्योंकि इनके हाथ में इंजुरी है और एक घंटे पता चलेगा खेलेंगे या नहीं खेलेंगे।
सॉरी जोफ्रा आर्चर के फिंगर में I think injury है। ओके, तो एनरिक नॉर्जी यहाँ से खेलते हुए नजर आएंगे, तो ये आपकी टीम में हंड्रेड टेन परसेंट होना चाहिए। जोफ्रा आर्चर कल का मैच बिल्कुल भी डाउट है, नाइन्टी परसेंट डाउट है। कुलदीप यादव एक चाइना मैन बॉलर है, इनको बिल्कुल स्किप नहीं कर सकते हैं, चाहे ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग। उसके बाद नीचे जोहसन बहरनड्रॉफ, ये एक ज़बरदस्त प्लेयर है लेकिन आईपीएल ही खेलता है, इसलिए आईपीएल के लिए ही रखना। rario d3 club में इसका player cards मत खरीद लेना। ओके, तो मैं आपको rario d3 club के बारे में ही बताऊंगा आगे चल के। अब यहाँ पे M Rahman, Lungi Ngidi and Khaleel Ahmed भी हैं, बट ये दोनों खेलते नजर नहीं आएंगे। खलील अहमद आपको खेल सकते हैं, बट मेरी ग्रैंड लीग टीम में नहीं होने वाले हैं। क्यों? क्योंकि ये भी एक ऐसे बॉलर हैं जिनके पास रिदम अभी टूट गया है। के कार्तिकेय कल का मैच खेलते हुए नजर आ सकते हैं, बट इतने भी परफॉर्मर नहीं है कि इन्हें टीम में रखा जाए, जैसे सुयश चक्रवर्ती जैसे, बट टीम में नहीं रखा जा सकता इन्हें। रिले मेरेडिथ जबरदस्त ऑप्शन है, बट कल का मैच नहीं खेलेंगे। उसके बाद चेतन सकारिया है नीचे, और प्लेयर नहीं खेलेंगे, लेकिन एक प्लेयर है पीयूष चावला एंड शाम्स मुलानी, ये दोनों जबरदस्त प्लेयर हैं। तो पीयूष चावला को मौका दे दिया गया, मुझे लगता है कल का मैच ऐसे इंटरचेंज कर दिया जाएगा, शाम्स मुलानी को मौका दे दिया जाएगा, क्योंकि शाम्स क्योंकि एस मुलानी जबरदस्त ऑलराउंडर है मुंबई का, तो इन्हें कल का मैच में मौका दिया जा सकता है, इंटरचेंज किया जा सकता है। डे जॉनसन मार्को जेंसन के ब्रदर हैं, अवेलेबल हैं, बट कल का मैच नहीं खेलेंगे। नागरकोटी भी अवेलेबल है। एस वॉरियर संदीप वॉरियर जो जो केरला का जबरदस्त बॉलर है और ये डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है और बहुत ही तेज गेंदबाजी करता है, बट कल का मैच खेलते हुए नजर नहीं आ सकते हैं। मुकेश कुमार ने इतना अच्छा करके नहीं दिया है कि इन्हें टीम में रखा जाए ग्रैंड लीग टीम में। उसके बाद ए खान, तो इन्हें तो मैच खिलाया ही नहीं गया है। अगला प्लेयर जो है ए खान, यह प्लेयर मेरे चॉइस में बेस्ट प्लेयर है, क्योंकि नीचे वाला ए खान, ऊपर वाला नहीं जिसे कट किया है, नीचे वाला, ये वाला प्लेयर, ये वाला प्लेयर ज़बरदस्त प्लेयर है, क्योंकि अच्छे अच्छे हिट भी लगा लेता है, तो इसे अपनी टीम में रखता है चाहिए, अपनी टीम में रखना चाहिए मेरे हिसाब से कल के ग्रैंड लीग के लिए। पी दुबे जो हो गए, अजय तेंदुलकर और नीचे वाले प्लेयर के खेलने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। अब मेरे पास आप प्लेयर चेक कर सकते हैं, मेरे पास टोटल कितने प्लेयर हो गए हैं, दस प्लेयर हो गए हैं। जैसा कि मैं काउंट करके आपको दिखा देता हूं। कल के लिए DC vs MI के लिए या फिर दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस मुंबई इंडियंस के लिए दस प्लेयर, ये टोटल दस प्लेयर होंगे हैं। अभी एक प्लेयर और बचा है, तो एक प्लेयर मैं लूंगा, वो धुआंधार प्लेयर लूंगा, वो धुआंधार प्लेयर जो कल का मैच, कल का मैच या फिर इस सीजन के आईपीएल का पहला मैच खेल सकता है, वो है फिल साल्ट के साथ मैं जाने वाला हूं, क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स के विकेट कीपर अच्छा नहीं कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से फिल सॉल्ट को कल खिलाया जाएगा, तो इसलिए मैं इसे अपनी टीम में रख रहा हूं। ये वही धुआंधार बल्लेबाज है, धुआंधार प्लेयर है। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बारी आती है, तो इसमें आपको डेविड वार्नर को नहीं बनाना है, क्योंकि दस परसेंट से अधिक लोगों ने sir captain and vice captain बनाया है, तो किसे बनाया जाए वो बात आती है, तो चलिए मैं बना के दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं, लेकिन किसे कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाना चाहिए मेरे हिसाब से तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा Tim David, and vice captain की बात की जाए तो मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूं, रिकमेंड करके दिखा देता हूं या फिर बना के दिखा देता हूं, वो है मनीष पांडे। तो ये हो गई मेरी क्या ग्रैंड लीग की टीम। तो चलिए एक बार एक बार और चर्चा करते हैं, आप किसको स्किप कर सकते हैं इन तीनों में से भी, इन दोनों में से या इन टीम से में से भी, क्योंकि कल का मैच जो एक चेंजेज हो सकता है यहाँ पे Dewald Brevis and Tristan Stubbs को आपस में इंटरचेंज किया जा सकता है, क्योंकि चार ही फॉरेन प्लेयर खिला सकते हैं। तो बॉलर तो जेसन बेहरनडॉर्फ बिल्कुल फिक्स है, लेकिन इन दोनों में से इंटरचेंज किया जा सकता है। तो फाइनल टीम मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा टॉस होने के बाद, लेकिन फिल सॉल्ट को खिलाया जा सकता है अगर खेलते हैं। अगर ये इंटरचेंज होता है Tristan Stubbs and Dewald Brevis में से, तो मैं किसे कैप, वाइस कैप्टन बनाने जाऊंगा, फिर कैप्टन रहेगा टिम डेविस, वाइस कैप्टन हो जाएगा फिल सॉल्ट, क्योंकि फिल सॉल्ट के खेलने की संभावना है और अभी इंटरचेंज होने की संभावना है Tristan Stubbs and Dewald Brevis में से। तो ये हो गई मेरी ग्रैंड लीग की ड्रीम इलेवन की टीम। I hope आपको अच्छी लगी होगी। कैसी लगी है, कैसा एनालिसिस लगा है, comment करके बताना। लेकिन अब चलते हैं rario d3 club की तरफ, जो कि एक न्यू फैंटेसी ऐप है जिसमें आप फ्री में कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं और ड्रीम इलेवन द्वारा फंडिंग की गई है, कोई छोटा मोटा प्लेटफॉर्म नहीं है। तो चलिए, ये rario का न्यू ऐप है, इसे डाउनलोड कर लिया है मैंने। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं rario d3 club का न्यू ऐप। तो चलिए इसे ओपन करके rario prediction शुरू करते हैं और तीन लोगों की टीम बनाते हैं, फ्री में कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हैं। तो जैसा कि एप्लीकेशन ओपन हो गया है rario d3 club का, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप rario में पहली बार टीम बनाना चाहते हो तो मेरे चैनल पर आपको बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे, बहुत सारी हेल्प मिल जाएगी, तो आप मेरे वीडियोज ज़रूर देखना। तो चलिए अब चलते हैं कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने, और साथ में अगर आपको टीम बनाना नहीं आता, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना नहीं आता, सब कुछ पता चल जाएगा इसमें आपको जस्ट इसी वीडियो में। और ये भी पता चल जाएगा कि ड्रीम इलेवन कैसे खेलें, सॉरी rario कैसे खेलें या फिर rario d3 club कैसे खेलें। तो मैं आ गया हूँ इनका जो प्ले वाला सेक्शन है, गेमिंग वाला सेक्शन, नीचे पांच ऑप्शन है जिसमें d3 play वाले जब ऑप्शन में आप जाओगे तो जैसा कि मेरा एक लाइव मैच लाइव चल रहा है और अपकमिंग मैच है दिल्ली वर्सेस मुंबई, मतलब दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस मुंबई इंडियंस, जो कि खेला जाएगा। तो चलिए मैं इसके ऊपर क्लिक कर दिया। अब इसमें कार्ड होते हैं, player cards. अगर आपके पास ब्रॉन्ज कार्ड है तो आप सबसे ऊपर वाला कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर जाएंगे, ये वाला कॉन्टेस्ट इंटर फॉर फ्री यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे टीम ज्वाइन की है। अब अगर आपके पास सिल्वर कार्ड है, सिल्वर कार्ड है तो आप ये वाला कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, जैसा कि लिखा है यहाँ पे सिल्वर। और देखो कितनी कम टीमों ने ज्वाइन किया है, तो मतलब सिल्वर कार्ड की प्राइस ज़्यादा है, फिर गोल्ड कार्ड, उसके ऊपर भी ब्लैक कार्ड है। तो जितने ज़्यादा वाली प्राइस है, लेकिन पहले इंटर फॉर फ्री करते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं क्या जो दूसरा वाला एरो विनिंग अमाउंट, इसमें चलिए विनिंग अमाउंट चेक कर लेते हैं, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा धीरे धीरे। आप देख सकते हैं फर्स्ट प्राइस चौबीस हज़ार रुपये और बहुत ही कम कंपटीशन है, फ्री में एंट्री है। तो चलिए अब बैक आ जाते हैं। एंट्री फॉर बिल्कुल टोटली फ्री है, कहने के लिए दिखाने के लिए नहीं। एंट्री फॉर फ्री में क्लिक करते हैं, लेकिन केवल आपको player cards खरीद के रखना है, जो player cards आपके हर मैच में यूज होते रहेंगे। तो अब मैंने इंटर फॉर फ्री में क्लिक कर दिया। अब अक्षर पटेल का मेरे पास 20 एक्सपी का कार्ड है, तो मैं इसे जरूर लूंगा, क्योंकि ज़्यादा एक्सपी मतलब विन करने के चांसेज उतने ही ज़्यादा हैं। उसके बाद और ऑप्शन की बात की जाए तो मेरे पास डेविड वार्नर भी है, लेकिन इसकी एक्सपी कम है, जैसा कि आप देख सकते हैं पाँच परसेंट। डेवाल्ड ब्रेविस मेरे पास अवेलेबल है एटीन पॉइंट फाइव एक्सपी के साथ, बट इसका खेलने का डाउट है, मतलब सिक्सटी सिक्सटी परसेंट है, सिक्सटी फोर्टी परसेंट है, इसलिए। अब अगला प्लेयर है बॉलर नंबर फोर, जो कि एक ओजी कार्ड है, इसका एक्सपी कितना हो गया, टेन ऊपर एंड टू नीचे, ट्वेल्व हो गया। ये भी न्यू सीजन कार्ड है, इसका भी टेन एंड एक परसेंट नीचे इलेवन हो गया इसका एक्सपी। ठीक है, आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा, रुको रुको वेट करो। इसका डाउट है जोफ्रा आर्चर का, कल का मैच नहीं खेलेंगे। मिशेल मार्श भी अवेलेबल है, अनअवेलेबल है सॉरी, बट ये भी अनअवेलेबल चल रहे हैं। उसके बाद मुस्तफ़िजुर रहमान है यहाँ पे, तो आपको बिल्कुल भी खेलते नजर नहीं आएंगे। अगला प्लेयर जो है मेरे पास 19.5 एक्सपी के साथ वो है फिल सॉल्ट, और कल का मैच खेलते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन अभी फिलहाल 50-50% है, इसलिए इन्हें टीम में नहीं रखने वाला हूं। अगला प्लेयर है रिली रोसो, जो कि 20 एक्सपी के साथ है, लेकिन बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, तो इनको भी नहीं लेना है। लेकिन ज़्यादा एक्सपी वाला player cards लेके ही टीम बनाना है। अगला प्लेयर मैं लूँगा वो है Rovman Powell and Tim David, दोनों के मेरे पास ट्वेंटी ट्वेंटी एक्सपी के कार्ड्स अवेलेबल हैं, तो चलिए मैं इन दोनों को सेलेक्ट कर लेता हूं। अब सेलेक्ट करने का कारण भी बताता हूं मैं, क्योंकि रोवमैन पॉवेल भी फॉर्म में है, टिम डेविड भी फॉर्म में है, बीस बीस एक्सपी का कार्ड है, मतलब अगर ये परफॉर्मेंस करेंगे तो मुझे पॉइंट्स मिलेगा। ट्रिस्टन स्टब्स का भी मेरे पास 18.5 का, सॉरी कितना है न, 18.5 का ही मेरे पास एक्सपी वाला कार्ड है, लेकिन कल का इनका डाउट है, इसलिए मैंने नहीं लिया। तो अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, मेरे पास ऑप्शन तीनों हैं, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो मेरे हिसाब से जो टीम है कौन सी, मुंबई, मुंबई की बैटिंग लाइनअप थोड़ा गड़बड़ा जाती है, इसलिए लास्ट में आके टिम डेविड दोनों मैच में परफॉर्मेंस किए हैं, इसलिए मेरे हिसाब से कैप्टन कल का होगा टिम डेविड, तो मैं इसे कैप्टन बना दिया और कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिया, तो कल का कॉन्टेस्ट ज्वाइन हो गया। अब अगर आपके पास ये तीन प्लेयर नहीं है तो इनके अलावा भी दो बेस्ट प्लेयर हैं जो अगर आपके पास कार्ड है उनका, तो आप उनको लेकर टीम बना सकते हैं। अब ये ओजी कार्ड्स है डेनियल विटोरी और लसित मलिंगा भी ओजी कार्ड्स है। ओजी कार्ड्स का क्या फंडा होता है, क्या रूल होता है, मैंने अपने एक वीडियो में बता रखा है, आप जाके एक बार जरूर चेक करना। आ, लेकिन उन तीनों के अलावा अगर आपके पास एनरिक नोटजी है तो आप इसे ज़रूर कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाना, लेकिन एक्सपी देख लेना, एक्सपी आपके पास कम से कम 15% से अधिक ही होनी चाहिए। ओके, तो अगर एनरिक नॉर्टजी का player cards है तो आप इसके साथ जा सकते हैं 100%। अगर एनरिक नॉर्टजी का भी player cards नहीं है तो एक और बेस्ट प्लेयर है मेरी नज़र में, जो इसका कार्ड अगर आपके पास है, लेकिन जेसन बेहरनडॉर्फ का कार्ड मत खरीदना क्योंकि ये आईपीएल बस खेल रहा है, टीम से आउट हो चुका है ऑस्ट्रेलियन टीम से, तो इसका player cards ज़्यादा मत खरीदना, ठीक है। अब इसके अलावा भी एक अगर आपके पास player cards है तो वो किस प्लेयर का player cards है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि rario d3 club में अगर यहाँ पे एक बार देख लो, एक बार पहले रिकी पॉन्टिंग एंड लसित मलिंगा ये सब ओजी कार्ड्स हैं। ओजी कार्ड्स मतलब क्या होता है आपको मेरे चैनल पर पूरी जानकारी मिल जाएगी। एक वीडियो बना है उसे ज़रूर देख लो जाके, क्योंकि एक वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने लगूंगा तो वीडियो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो दूसरा प्लेयर वो है डेविड वार्नर, जो कि आपके सामने दिखाई दे रहा है। अगर आपके पास डेविड वार्नर का भी 15% एंड इससे अधिक के एक्सपी वाला कार्ड्स है तो आप इसे जरूर कैप्टन एंड वाइस कैप्टन बना के अपनी d3 की टीम में रख सकते हैं। तो rario d3 club एक ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है, ज़बरदस्त फैंटेसी ऐप है। अगर आपने अभी तक इसका एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है rario का न्यू ऐप, तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से साइन अप करोगे तो ट्वेंटी डॉलर मिल जाएंगे। लेकिन अगर इसके बाद भी अगर आपको कुछ भी डाउट है कि rario me kaise khele, rario me team kaise banae, rario में player cards कैसे खरीदें, that means buy player cards and sell player cards कैसे करें, मतलब player cards को कैसे सेल करें, मार्केट प्लेस क्या है, rario kya hai, तो आपको मेरे चैनल पर पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो आप एक बार ज़रूर मेरे चैनल को विजिट करो और मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना अगर मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.